आँख की गुहेरी पर ये एक चीज़ लगा लेंगे तो ना ही तो आँख में दोबारा गुहेरी होगी और सूजन व दर्द से राहत मिलकर गुहेरी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। क्योंकि आपने ये भी सुना होगा कि कभी-कभी एक बार आँख पर यह फुंसी हो जाती है तो सात बार हो सकती है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, इस एक नेचुरल इलाज से आपकी आँख की गुहेरी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इससे पहले ये जान लीजिए कि गुहेरी, अंजनहारी, बिलनी, Stye आँख की ऊपर व नीचे की पलकों पर होने वाली दर्दनाक फुंसी होती है, जिसमें सूजन आती है, साथ ही जलन व खुजली होकर आँख में से पानी भी आने लगता है। कुल मिलाकर ये पूरा प्रोसेस बहुत ही दर्दनाक होता है और पूरी आँख में सूजन आ जाती है। आँख में ये फुंसी संक्रमण, गंदगी, एक्सपायरी ब्यूटी प्रोडक्ट्स के इस्तेमाल से होती है। इसके होने पर आपको साफ सफाई का बहुत अधिक ख्याल रखना होगा व आँख की इस फुंसी को बार-बार हाथ लगाने व छेड़ने या फोड़ने से बचना होगा। अब इसका इलाज कैसे करें? इसके लिए सबसे पहले जब ये फुंसी हो जाए तो पानी में सेंधा नमक मिलाकर गर्म कर लें और जब ये पानी गुनगुना रह जाए तो साफ टॉवल या सूती कपड़ा लेकर गुहेरी की सिकाई ज़रूर करें। इससे सूजन व दर्द में भी राहत मिलेगी और गुहेरी धीरे-धीरे बैठ भी जाएगी। दूसरा काम आपको करना है, मार्केट से सिंदूर लेकर आएँ। सिंदूर जो हनुमान जी के चढ़ता है, आपको मंदिर के आसपास या किसी पंसारी की शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। इस सिंदूर की एक बिंदी गुहेरी पर लगानी है। ये दोनों ही प्रोसेस आपको दिन में तीन बार करना है। बस आँख की गुहेरी कहाँ चली जाएगी, आप स्वयं अचंभित हो जाओगे। यह एक आजमाया हुआ उपाय है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं है। पर ध्यान रखें, सिंदूर ओरिजिनल ही होना चाहिए। आप यकीन करें, एक दिन में गुहेरी की दर्द व सूजन दूर होकर गुहेरी बैठ जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहें, सफल बनें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।